यदि आपके पास समय की कमी है, हमेशा ट्रैवलिंग करते हैं और पौधों को रोज़ रोज़ पानी नहीं दे सकते हैं और यही सोचकर आप प्लांट्स नहीं लगा रहे हैं, तो आज कुछ ऐसे लो मेंटेनेंस प्लांट्स के बारे में बता रही हूँ जिन्हें वीक में एक बार पानी की ज़रूरत है, डेली वाटरिंग नहीं करनी, खाद भी ज़्यादा नहीं देना है और फ्लावरिंग भी आप गुच्छों में ले सकते हैं। और पहला पौधा ये कैलनकोई का। कैलनकोई की हाइब्रिड वेराइटी और ये देसी वेराइटी दोनों अभी नर्सरी पर फिफ्टी फिफ्टी रुपीज़ में आपको मिल जाएंगे। इन्हें अभी मार्च अप्रैल में कटिंग से भी लगाया जा सकता है और न्यू पौध लाकर भी लगा सकते हैं। इन्हें ज़्यादा पानी देने से ये पौधे ख़राब हो जाते हैं, मरने लगते हैं, तो ज़्यादा पानी की ज़रूरत नहीं है। दूसरा है ये बेगोनिया। बेगोनिया के पौधे को डेली वाटरिंग की ज़रूरत नहीं है, खाद की भी ज़रूरत नहीं है। डेली पंद्रह दिनों पर एक बार एक चम्मच आप वर्मी कंपोस्ट दे सकते हैं और इस पौधे को आप कम पानी में और ऐसे जगह पे रखेंगे जहाँ पर कि छनके धूप आती हो। डायरेक्ट सनलाइट में ये पौधे ख़राब हो जाते हैं। यह है क्रिसमस ट्री, एरोकेरिया जिसे कहते हैं, और ये ज़्यादा पानी से पौधा ख़राब हो जाता है। आपने देखा भी होगा लैंडस्केप पर लगा होता है ये पौधा। इसकी केयर कैसे करनी है, कौन सा खाद देना है, इसके लिए कंप्लीट वीडियो मैंने एवरग्रीन वाले चैनल पर शेयर कर दिया है, लिंक डिस्क्रिप्शन में दे दूँगी। ये एक शुभ पौधा भी होता है और घर से नेगेटिव एनर्जी को भगाता है, तो इस पौधे को अपने घर में लगाइए, ज़्यादा केयर की ज़रूरत नहीं है, बिल्कुल लो मेंटेनेंस ये प्लांट्स हैं। धूप में इनकी पत्तियां कुछ इस तरीके से सूखने लगती हैं, तो शेड में और कम पानी के साथ ये पौधे बहुत अच्छे से सर्वाइव करते हैं। तीन महीने पे एक बार आप चाहें तो इसे फर्टिलाइज़ कीजिए, अदरवाइज़ ये जो पौधे हैं ये अपने आप बढ़ते रहते हैं। वातावरण से जो चीज़ें इन्हें मिलती हैं, हवा, पानी, धूप, उसकी सहायता से ही ये बहुत ही अच्छी ग्रोथ दिखाते हैं। इन पौधों की अभी आप कटिंग लगा सकते हैं या नर्सरी से ख़रीद कर लगा सकते हैं और ये परमानेंट प्लांट्स हैं, यानी कि एक बार जब आप लगा लेते हैं तो 10 से 15 सालों तक ये आसानी से चलते रहते हैं। इन्हें आप ज़मीन में भी लगा सकते हैं। अगला पौधा है ये यूफोरबिया मिली का पौधा। मैंने भी न्यू ही कटिंग लगाया है, कटिंग से मार्च अप्रैल में ग्रो हो जाता है, नर्सरी से ले सकते हैं। इस पौधे को पानी से बचा कर रखना होता है, बरसात में भी बचा कर रखना है। बिल्कुल लो मेंटेनेंस प्लांट्स है और ज़्यादा पानी और ज़्यादा खाद से ये बिल्कुल फ्लावरिंग बंद कर देगा। और इसके जो थॉर्न्स आपको दिख रहे हैं, ये कांटे कांटे से जो निकले हुए हैं, ये बिल्कुल सूखने लगते हैं। तो इस बात का विशेष ध्यान रखना है कि एक बार लगाते समय जब आपने अच्छे से वेल ड्रेन सॉइल में लगा दिया या फिर कंपोस्ट डाल दिया, उसके बाद आप दो तीन महीने तक इसे बहुत ज़्यादा पानी और खाद नहीं देंगे। यदि फ्लावरिंग का सीज़न है, जैसा कि अभी अप्रैल से लेकर बरसातों तक ये फ्लावरिंग करेगा, तो आप एक चम्मच वर्मी कंपोस्ट दे सकते हैं या वो खाद जो अपने सभी पौधों को दे रहे हैं। पानी एक बार देने के बाद एक वीक के बाद ही आप पानी देंगे, क्योंकि ये पौधे ख़राब ही होते हैं सिर्फ ओवर वाटर की वजह से। और इन पौधों को बहुत बड़े कंटेनर में नहीं लगाना चाहिए, अदरवाइज़ कभी पानी ज़्यादा हो गया तो इनकी रूट्स बहुत जल्दी सड़ने लगती हैं। तो छोटे कंटेनर में यानी पाँच से आठ इंच के बीच के कंटेनर में लगाइए। फुल सन का पौधा है ये, ये जो यूफोरबिया मिली है ये फुल सन का पौधा है। इसे पूरे गर्मी के धूप में आप ऐसे ही रख दीजिए, कोई आपको शेड में रखने की ज़रूरत नहीं है। और ये पौधा गुच्छों में फ्लावरिंग करता रहेगा। इसके बहुत सारे कलर्स अभी अब आपको नर्सरी पर मिल जाएंगे।
अगला पौधा है ये क्रेसुला। क्रेसुला एक सकुलेंट की वैरायटी होती है और सकुलेंट के जितने भी पौधे होते हैं उन्हें कम पानी की ज़रूरत होती है। इन पौधे को आप एकदम तपती धूप में रखिए और ये पौधे बहुत ही अच्छी से अपने ग्रोथ दिखाएंगे। जेड और क्रेसुला दोनों ही पौधे की केयर एक सी होती है और घर के लिए शुभ पौधा होता है। मेन एंट्रेंस पर भी यदि कोई पौधा आप रखना चाहते हैं तो ये one of the best choice हो सकता है। जेड का जो पौधा होता है ये ज़्यादा पानी देने की वजह से इसकी पत्तियां पीली होकर के गिरने लगती हैं, तो इस बात का ध्यान रखें कि कभी भी बहुत ज़्यादा पानी इन पौधों को नहीं चाहिए और जो सॉइल मीडिया है वो बहुत ही वेल ड्रेन होनी चाहिए। ये जो पौधा है इसका नाम तो मुझे नहीं पता है, लेकिन शायद कैक्टस की ही एक वैरायटी है और इसे घर में हम लगा सकते हैं। ये पौधे अपने आप ही ग्रो होते रहते हैं, इन पौधों को अलग से कुछ करने की ज़रूरत नहीं है। और इसका नाम यदि आप लोगों को पता होगा तो प्लीज़ आप लोग कमेंट सेक्शन में ज़रूर बताना कि क्या नाम है। और इस पौधे की छोटी सी कटिंग भी यदि आप सॉइल के ऊपर रख देंगे तो मॉइस्चर से ये न्यू ग्रोथ निकालने लगता है। यानी एक बार ये पौधा आप लेकर के आते हैं तो लो मेंटेनेंस होने के साथ साथ एक पौधे से अनेक पौधे बनाया जा सकता है। और अभी नर्सरी पर ये पौधा मिल रहा है। देखिए यहाँ पर इसकी कटिंग मैंने रख दिया था और ये अपने आप ही ग्रो होने लगा है। तो ऐसे पौधे आप अपने घर में ज़रूर लगाइए जिनके लिए आपको ज़्यादा केयर करने की ज़रूरत नहीं है, लो मेंटेनेंस प्लांट है या फिर आपके पास समय नहीं होता, अक्सर आप बाहर रहते हैं, तो ये पौधे बेस्ट हैं। ड्रेसिना की ये वैरायटी लगा सकते हैं, एरिका पाम लगा सकते हैं और यूका प्लांट लगा सकते हैं। देखिए ड्रेसिना की वैरायटी है, इसमें पानी यदि आप ज़्यादा देंगे या डायरेक्टली धूप में रखेंगे तो इन पौधे की टिप जलने लगती है। ये पौधे सालों साल आपके गार्डन में रहते हैं, कटिंग से बहुत अच्छे से ग्रो हो जाते हैं। यही हाल एरिका पाम का ही भी है। एरिका पाम वेल ड्रेन सॉइल में अच्छे से ग्रो होता है, डेली पानी नहीं देना है, गर्मियों में शेड में रखना है। एरिका पाम एक बहुत ही सुंदर डेकोरेटिव हाउस प्लांट है जिसे कि अभी आप अपने घर में लगा सकते हैं। ये जो यूका प्लांट है इसकी लाइफ कम से कम 10 साल तो है ही, क्योंकि 10 सालों से मेरे पास है। और यूका प्लांट में नीचे से खुद ब खुद पप्स निकलते रहते हैं। यदि आप इसकी केयर ज़्यादा करेंगे तो इसकी पत्तियां जलने लगेंगी, यानी कि बहुत ज़्यादा खाद नहीं चाहिए, पानी भी डेली नहीं चाहिए। और ये है स्नेक प्लांट, ये तो आपके घर में ज़रूर होना चाहिए। स्नेक प्लांट की एक छोटी सी पत्ती भी यदि आप मिट्टी में दबा देते हैं तो वो ग्रो हो जाती है। इसे डेली पानी यदि आप देंगे तो स्नेक प्लांट सूख करके ख़राब हो जाएगा। स्नेक प्लांट को आप घर के कोल्ड ड्रिंक के बॉटल, किसी भी तरीके के बेकार बॉटल में ग्रो कर सकते हैं, जैसा कि आप देख रहे हैं मैंने लगा रखा है। स्नेक प्लांट की बहुत सारी वैरायटी आती है, लेकिन सब एयर प्यूरिफाइंग प्लांट्स हैं और इन्हें अपने घर में ज़रूर स्थान देना चाहिए। एक बार ये पौधे जब आपके घर में आ जाएंगे तो लो मेंटेनेंस होने के साथ साथ सालों साल ये आपके गार्डन में रहेंगे। ये है फाइलोडेंड्रॉन की एक वैरायटी, बहुत ही कम पानी मैं इसे देती हूँ, पंद्रह दिनों पर एक बार पानी दीजिए, एक बार अच्छे से वेल ड्रेन सॉइल में लगाइए और महीने में एक बार एक चम्मच सिर्फ वर्मी कंपोस्ट दे दीजिए।
देखिए, ये लक्ष्मी कमल का पौधा है। लक्ष्मी कमल और विष्णु कमल के पौधे अपने घर में ज़रूर लगाना चाहिए। शुभ पौधे होते हैं और ये सकुलेंट की एक वैरायटी होती है। तो इन्हें महीने में तीन बार आप पानी दीजिए, यानी कि टेन टेन डेज़ का एक गैप बना लीजिए। डेली पानी देंगे तो इसकी पत्तियाँ सूखने लगेंगी। इन पौधों को आप डायरेक्ट सनलाइट में रखिए, शेड में ये अच्छे से ग्रो नहीं होते हैं और छोटे कंटेनर में चलते हैं। लक्ष्मी कमल, विष्णु कमल और इतने जितने भी आप कह सकते हैं जो सकुलेंट के प्लांट हैं, उनके लिए सही टाइम चल रहा है, अभी आप खरीद सकते हैं। फिफ्टी फिफ्टी रुपीज़ में ये आपको गार्डन में मिल जाएंगे। इसके फूल भी खिलते हैं, जैसा कि आप देख रहे हैं, कोई ज़्यादा केयर करने की ज़रूरत नहीं है और ये आपके गार्डन की शोभा सालों साल बढ़ाते रहेंगे। और सबसे अच्छी बात है, इन्हें आप रूट के पास से डिवाइड करके लगा सकते हैं। और ये जेड प्लांट है, देखिए फुल सन का पौधा है, कम पानी में बहुत अच्छे से ग्रो होता है। और इसकी कटिंग अभी आप एक पुरानी स्टेम लेकर के, पुरानी यानी कि जो बहुत पतली ना हो, थोड़ी सी मोटी हो, उसे लेकर के यदि मिट्टी में दबा देंगे और डायरेक्ट सनलाइट में रख देंगे तो आप देखेंगे तीन से चार दिनों में ही वो पौधा सेटल डाउन हो गया है और उसकी जड़ें बनने लगी हैं। जेड प्लांट कटिंग से ग्रो होने वाला, आसानी से ग्रो होने वाला एक one of the best plant है। इन पौधों के लिए उचित फर्टिलाइज़र क्या है, इसके लिए आप मेरे एवरग्रीन वाले चैनल पर जाकर के देख सकते हैं। और इन पौधों को वास्तु के अनुसार किस दिशा में लगाना है, इसके लिए वास्तु टिप्स वाले चैनल पर जा सकते हैं। लिंक डिस्क्रिप्शन में दे दूंगी। मुझे उम्मीद है जानकारी आपको अच्छी लगी होगी। जानकारी अच्छी लगती है चैनल को लाइक, शेयर और सब्सक्राइब करना ना भूलें। धन्यवाद।